पहले में बता दूँ कि नाटक को प्राचीन सास्त्रकारों में महाकावी ही माना है। इसके दोगी हूँ, जो पहला जो द्रिश्च काव और जो दूसरा स्रव्य कावी कहलाते हैं। यानि आप नाटक सुनकर देखते हैं एवं नाटक में महाकावी के दस रसों का आनन्द भी लेते हैं। दूसरी तरफ नाटक एक ऐसी विश्व प्रसीद किरदार की कथा है जिसमें ग्यान, गुध्धी, आनन्द और उट्सा के साथ नीती, चरित का प्रकटी करम होता है। या सब कुछ चानक्य में था। ऐसे किरदार को हम नाटक में देखेंगे। डुर सरव परी रभागिष्ना सब। दूसरी बौसरी तरफ और जिब बुलिए कि जूए। या जिए बुलिए। या प्रफ लिए। तरफ नहीं ही विजए तरफ दोए। या तरुटिएंस तरफ डवस्तानसईस और फविश्य की चिंता नहीं करने हैं बुद्धिमान मनुष्य वर्तमान में जीते हैं यह थी आचार्य चानक्य की भूच से बोली हुई शाश्वत निती जो आज भी संपूर दिवन में जीती है इस सभागार में उपस्थित सभी लोगों को मेरा प्रणाम आज हम कक्षा बारवींगे चात्र आप सब के समक्ष आचार्य चानक्य पर एक नाटक प्रस्तुत करने जा रहे हैं जो की जैशंकर प्रसाद द्वारा लिखित नाटक चंद्रगुप्त पर आधारित है और मूलतह हिंदी में हैं प्रथम तह नाटक के उपक्रम में आचार्य चानक्य की जीवनी के बारे में जानना उचित मालूम पड़ता है चानक्य विश्णुगुप्त या कॉटिल्यम चानक के पुत्र थे और मगत के रहने वाले एक श्यामवन वा कुरूप ब्रह्मन थे वे एक क्षशिला में बनने के पस्चाथ वहाँ पर अर्थ शास्त्र के अध्यापक मन गए यह अवश्य कहना होगा कि वे मनुश्य बड़े शाली थे जिनके बुद्धी बल द्वारा प्रशंसित राजकार्य क्रम से चंद्रगुप्त ने धुनानंद के अठ्याचार पर पून व आज उनी का स्मर्ण करते हुए प्रस्तु थे आपके समक्ष नाटक चानक्य अध्याद की राजधानी पाटली पुत्र शोन और गंगा के संगम पर थी राजमंदिर दुर्ग लंबी चोड़ी पंड्य वितिका परशस्त राजमार्ग इत्यादी राजधानी के किसी उप्य लोगी वस्पुता भावना था, खाई, सेना, रंतरी इत्यादी सेवा सुरक्षित भी थी, उस समय महापत्म का वहाराज जखा, नौवे नंद का नाम घनानन्द हुआ, उसने गंगा काट बनवाए और उसके अवाहा को कुछ दिरों के लिए हटा कर उसी जगा अपना भार खाई खजाना गार दिया, उसे लोग घनानत कहने लगे, पाटले फुत्र के नगर प्रांत में पुपली कानन के मौर्य सेनापती का एक विभभीन ग्री था, महापत्म नंद के और उन्चे फुत्रों के अच्चाचार से मगत काप रहा था, मौर्य सेनापती के बंदी हो ज बने थे और वह था उनका राजा, उनी लड़कों में से वह किसी को घोड़ा और किसी को हाथी बना कर चड़ता और गंड़त था पुरस्कार आदी देने का राज़किया अभिनए कर रहा था, उसी ओर से चानक के जा रहे थे, उन्होंने उस बालक की राज़क्रिडा पीने के लिए गौँ चाहिए, इन्में से जितनी इच्छा तुम ले लो, राजन, जिसकी ये गाए है, वो रहा ने लगे तो, किसका इतना साहस है, जो मेरे साहस शाशन को ना माने, जब मैं राजा हूँ, मेरी आग्या आवश्य मानी जाएगी, राजन, आपका शुपनाम क्या है, महराज ये बड़ा धोस्ट रर्पा है, इसके किसी अफराद पर ध्यान ना दे जिएगा, कोई जिंतान हूँ, ये बड़ा हुनहार वाला था, उसकी मान से जिन्दपी के लिए, तुम इसे किसी प्रता अजा तुम नहोजा करो, इसके पिता, महराज के आगे ऐसे बंदी किये गए है, बालक का तो चनुष ना होगा, तुम इसे अवच से राज किल में ले जाओ, आओ, इन महाना आत्मा के चनुष करूँ बालक को अशिरवाद दे कर चान चले गए, बालक के अभिभावक बहुत डरते डरते, एक दिन अपने चंचल और साहसी लड़के को ले कर राज्यसभा में पहुँची, नन्द एक निश्ठुर, मूर्ख और टापजनक राजा था, उसकी राज्यसभा पड़े बड़े चापलूस मूर्खों से भरी रहती थी, पहले के राजा लोग, एक दूसरे के बल, बुद्धी और वैभवक की परिक्षा लिया करते थे, और इसके लिए वे तरह तरह के उपाये रचते थे, जब बालक अपने अभिभावक के साथ राज्यसभा में पहुचा, उसी समय किसी राजा के यहां से, नंद के राज्यसभा में की बुद्धी का अनुमान करने के लिए, लोहे के बंद पिंजडे में मूम का सीन बनाते भेजा गया था, और उसके साथ यह भेलाया गया था, कि पिंजडे को खोले बिना ही सीन को निकाल लेजिए, सारी राज्यसभा इस पर विचार करने लगी, पर उस मूस मूर्थ सभा सदो को कोई उपाय न सुझा, अपने अभिभावक के साथ वह बालक यह लिए गेख रहा था, वह भला कब मानने वाला था, उसने कहा, मैं निकाल लोगा, यह कौन है, यह मौरे सभाटी कलर का है, यदि तू इसे ना निकाल सका, तो तू भी इसी पिंजडे में डाल दिया जाएगा, अरु, यह क्या, यह क्यों है, तुम्हारा नाम क्या है, चंद्रगुप्ट, किसका था, आगामी वर्षों में यहाँ बालत अपना नक्त विश्वविदित करेगा, कुछ वर्षों पस्चात, चंद्रगुप्ट तक्षिशिला विश्वविद्याले में, अपने सहपाथी, मालव देश के राजकुमार सिंहत, आचार्य चानक्य से शिक्षा करने लगा, कालचक्त चलता रहा, और वह एक वीर योधा में परिवर्थित हो गया, उसी काल अखंड की अवधी में, यवनों ने भारत पर आक्रमन करना आरंब किया, जिसके कारण आर्यवर्थ की सीमा और राज्य पर संकट के मेग मंडराने लगे, अब चलिए, नाटक के मुथ्य क्रम का आरंब करते हुए, चलते हैं पाठली पुक्तर की एक भगन कुटिल की हो, जहां पर चानक्य अकेला बैठ कर धनिष्ट चिंतन में मगन रहता है, और तभी एक पतिविशी का प्रवेश होता है, जोत्री लीते थी, पिताजी यही मुझे दोग में दिखा कर राजमंदिर का सुक्ष मुझा कपते थे, ब्राम्न थे, रुप और अरंबरिक जुवी का से संदुष्ट थे, पर अब वे कहा है, कोई नहीं जानता, मुझे भी कोई नहीं पाचानता, यहीं चमज़क का राज क्या है, यहीं, इथे के खरो को गड़ी को उश्ट मुझे को, यह घर है, यह घर है, जुने पशे की खो कहने जी संदुष होता है, यहां को सेम और अत्मों का भंदार नहीं जली, इतने का भाई हो, यहां तुम किसी यह खोज रहे हैं, हाँ खोज रहा, यहीं जोपरी में रहने वालो बुट ब्रामहन चलप को, आज कर दो कहा है, बता सकते हो, ओ हो, कई वर्ष हुए, वो तो राजा की आग्या से निर्वासित कर दिया गया था, हाँ, वो ब्रामहन ने बड़ा हटी था, उसने राजा नन के विरुट पचार करना आड़म कर दिया था, सोधी क्यूट, एक मंति शक्तार के लिए, उसने सुना कि राजा ने शक्तार का वंदिग्रिया में वक्त करवा ड़ा, ब्रामहन ने नगर में इस अन्या के विरुट आतंग खलाया, सबसे कहने लगे कि ये महापद्म का जारेश भुद्र नन, महापद्म का हत्रकारी नन, मगर फिराच्चे से राज़ा कर रहा है, नागरी को सामदान, अच्छा तक्प्ला हुआ, वो पक्रा गया, सोधी कब जब एकी नहेर की याथ्रा करते हुए, नन के लिए राज़पद में मुक्त कंट से नागरी को नादर के वापए कहे, ब्रामन नन को सुन जाया, ये भी कहा कि तेरा मित्र शक्तार वंदी है, मारा नहीं गया, पर वो ना माना, ना ही माना, नन ने भी चीगए उसने ब्रामन से बोट पिहाँ में दे दिया, और मगस्या निर्वासित कटिया गया, ये, यही तो उसकी छोप्री है, अच्छा, एक बात और बताओ, क्या फुश्ते हो जी, तुमे एक बात और जान लो, कि नन को ब्रामन से घोश अठुता है, और वो तो परमानुयाई हो गया है, होने दो, परंत व्योग को बताओ, सक्तार को कि तुम कहा है, वेज़व राज को पारिम जल में, और इतनी सी पार्थी में जो लाता था, जे, ओ भगवान, गया करको एक बात और बता दो, सक्तार को कंव्याज सुवासली कहा है, हाँ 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 यह वो तो बोट भी आने चल गए थी, परंत वहां भी नड़ा सकी, पहले तो अभी नहीं करती सिर्थी थी, आज कल कहा है, नहीं जानता, पिता पापान नहीं, सुवासली अभी नोत्री हो गई, संभापा पेज की ज्वाला से, पेज साथ दो गोटिंडे पासर वनाज, अर्दुसंदूर दिलों की सोब से उग रहा है, क्या इसे लिए आपके की सीपों साया का संगतन मनश्य नजिया था, मदाज, मदाज, साथान, तुझा एक बार चली, नं से कखे, नहीं, परंती, मेरी जिनी, मेरी विप्टी, बस दो में जाए, मैं शाथ कर अरे साहिला रहूंगा, कि सब बन जाएंगा, तो चली, यह एक लक्री का फ्तम जोप्री का भी भी खड़ा है, इसके साथ मेरी वालेकाई की सहस्री भावर्य लिप्ती हुई है, जिंदर मेरी ठवल मदोर हशी का आजरंग चरा रहता था, शौशा किस्मिक मस्मिती, दुरीज हो, यवणों के आक्रमण की ओर, दृष्टिपात करते हुए, आचार्य चानक, आर्य भूली के हिट की एक्षा से, ननचन परिश को सहता है, सहेता हे तू आगन्पुत होते हैं, जहां पर नन्द सहित, उनके सभासत, अमात्य राक्षस, और अमात्य वररूची भी उपस्तित होते हैं, और इसके पस्चाथ, सिनातक चंद्रगुप और सिंहरण का प्रवेश होता है, तखा इस सभा में जो धिटना घटी है, वो संपूर भारतिय तिहास को प्रट देती है, अब प्रस्तुत है, मगग में नन्द की राजिस सभा, राक्षस और सभासतों के साथ, नन्द, हाँ तब, यह उच्छा के लिए गरें यह संबंद सुकार नहीं, क्यों, प्राच्छ दोष के बाद है, और शूद राजा के कर लिया, सुवज परने नहीं कर सकते, इतना गोई, यह उनका कर भी है, यह धर्म का बंद है, लंग है, मैं इसका फर्च खाद हूँगा, मगज जिस सक्षाए राष्ट का अपमाद करते, कोई जोगी नहीं बच जाएगा, ब्राण मेरे का है, यह हो बेर, मगज से शुच्छा के लिए गरें ने कच्छला के समाता का है, रिया लाँ, राजा दे राष्ट की जेव, राष्ट, आयद ते बर्वची ओभी नहीं आए, देखा था? जेव बेव, ने समा राथा, तो किसमा से आएवे इस नात्रों की परिक्षा लीजिए, राजा थी राज, जिस गुरुपर नो परिक्षा देकर मैस्वार इस नात्र हुआ, उसकी प्रमान के भी पुनों परिक्षा, अपने गुरुजों के बोती अप्मान करना है, परम्ठ राज को इसका रुप्या पैसा, ब्यर्थे साथ को भी लोगता है, या इसका सुलिप्योग होता है, इसका मेंने कैसे होगा, के वे सभन की सिच्छाई मनुशों के लिए परियाप्त है, और वह तो मगद नहीं मिल सकती है, परम्ठ राज की सुच्छा माना ज़वार जोने परियमें नहीं हो सकती, तक सुच्छा चे लोता हुआ इसना का ज्राम्धन, भ्राम्धन, जी लोगते को गिच्छा की समाने की आतब दो लोगता कर रही है, नहीं माराज, ज्वाला कहा, भस्मागंटी तंगारे रहे जई है, तब भी उतना ताप, वो तो रहेगा ही, जिसकिन उस्का अंथ होगा, इसी दिन आर्यवत का भ्यंस होगा, वगि आमधने जाम्धन जिनाष्टा विचार किया है, तो जन्न भूनी के भलाई के लिए उसका प्याथ कर दो, तो जिराष्टा कशिन चित्तन के लर्जाम्धन भी कर सकता है, भामाई, तुम भूने यह जांते, कुच्य प्राणा जिको, महाराज, इसे सीद्ने के लिए ही मैं तब शुचिला गया था, और मगट का फेरी उसादर के इसी गुरुपल में मैंने अज्रातन का चार्यवी किया है, इसके मेरा भी दो यह नहीं आर चकता कि नहीं भी थे, तुम्चिद्रह, एक लात प्योटर महाराज, यहने के विकत नहीं निशुच्परवत महला पक पहुच गई है, तक सुलाजीश की इसमें इसम्दी है, तब मगट का समस्त आग अगर पागा प्रांग होगा, उपर अगत में नहीं से चोटे चोटे जना तंग रहे, वे सम्दिक पार्शिक जलन बलको रखने में असमद्ध होंगे, अगरे परवतेश्वर में साहज किया है, इसलिए मरग के परवतेश्वर की सहाय का दगी चाहिए, उप्तक परवतेश्वर अपने करप का फर्व होगे, और दाम अचानक के परिक्षा दे करें कोई सामराज इनिती समझ लेने का अविकारी नहीं हो जाता, सब्सक्रे बहुत आमत्या, परम्त यवन आज अमकारी बहुत आजाम हमने दोड़ना रखनेंगे, बाचाल ब्रहों, तुम चुप रहाजासी को, बेगा परिद्या को अगर्की लेके निकाल देगा, राजरी राज, मैं जानता हूँ कि द्रमाज में मनिश्य कते सकते तादिया निवर महीं करता, इसलिए मैंने प्राथना नहीं की, अपने अपर एक ब्रह्माज को पे लिए, मैंने बिच्टा नहीं माँगी, क्यों चांदा था, जोनी द्रमाज होने के कारण ना मिलेगी, पर अंपर राजरी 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 चनक के पित्र होना, तुम्हारे पितावे ऐसे ही हटी थे, क्यां, उस विक्तु अहीं ब्रह्माज की संताव, प्रतिमार, निकालो उसे हावी राजरी राजरी राथना करता हूँ, कि गुरु देव का अप्मान इस तरह ना किया जाए, इनोंने जो कुछ कहा है, वह राजरी की हित के लिए है, उस पर विचार किया जाए, कौन, सिनापति मारी का गुमार, चंद वक्तु, हाँ देव भुत्र, मुझे भी युद्धि निती सीखने के ये तक्षिजा बेजा गया था, क्या मेरा सहबाठी सिंगरण है, हमने अपने आकों सेगा अंधार का उप्लाव देखना, जाए, गुरुद्धि देव के मत पेपूर्ण विष्वास है, यहां गंतु का पती पंचनांद प्रदेश्ट की न रह जाएक, हाँ राजे राज, आपको राज़ा परदेश्वर की, यह मुझे भुद्धि राट्टे में सहाइता करने चाहिए, कि वह समस्त आरे भुमी के, एक संकत, अजो जी वक्त, तो क्या इसलिए राट्मानेश होने पर भी परदेश्वर की सहाइता करें, असंदव है, तुम राजा ज्याद अगादने देकर, फुष्टा चार्ट सेखो, परदियार, निकालो इस ग्रामन को यहां से, यह बड़ा ही कुशक्री मालू परता है, तुम राजा ज्याज, ऐसा करके आप एक बड़ा भारी अन्याई करेंगे, और मगद के सुभचिंदकों को भी सत्रू बनाएंगे, सुर्ण चार्ट, यजि तुम्हारी की उच्छा है, तो इसी ग्रामन के साथ का सकते हो, अब करेंगे मगद में प्राम लखना जिखना, सादानन तुमारी धर्मन निकासे पोरू ग्राजनी पियां दिभी बरत लोगी, उखने समूरी अंद्रंच, उखेडा, संबर नियोटी के वहों में बलपरने लगा है, शमयाजक उखेडे, तुम्हार बास रखेडे, बास दिया संपहता जाओो और चाक्ट खत्या मुदाभी शिख्यो, बतिहार इसको अब्रामन की सिखा तगर के बिसे के जो. केचिने प्रामजन की शिखा स्वाम भख्षी भी साचर केचिने पारंपों यह शिखा मन को इक काउचर दीनी हा मन आड़ इसमे गच्छा रख्या यह पतिज्या करता ही यह शिखा तब तक बंधन में आ रहेगी जब तक मन कुल इस्टेस्ट नहोरा इसे बंधी करा नंद चानक्य को मगत के बंधी ग्रह में कैद कर लेता है और कुछ समय पस्चात, अमाध्पे राक्षस और वररुची चानक्य को मुट्टी के बदले में गुट्टिचर बनाने के हेतु से उसके पास जाते है परंतु चानक्य मना कर देते है इसी वार्ता के बीच चंद्रगुप्त बंधी ग्रह के सारे प्रहरियों का वद करके आर ये चानक्य को छुडवा ले जाता है इसके पस्चात प्पिशोद की अगनी में जलते हुए चानक्य राजा परवतेश्वर या पूरस की राजसभा में उसे नंद के विरुद साहिता लेने के लिए जाते है आपके बाते ठीक ठीक समझ में नहीं आती परफो आवे जी मेरे पास बात ही आना अभी कुछ कर दिखाने में मैं आशा मर्थ हुए परन्तु अभी मुझे यवनों के साथ युद्ध करने जाना है मैं अपना एक विसानिक मगद नहीं बेच सकता मेरे पाल ही लग जाओंगा नहीं तो आगामे यवन मुद में मगद की मक्षा भी सोना परवतूष्वर को पता को किनी जायत करती है तो इस मगद विरोध का केंद्र कौनों को नन्त के विरोध खड़ा होता है सोना पपी मौर्य का कुमार कंद्रवित जो मेरे साथ यहां आया है विप्पली कानन के मौर्य भी तो ऐसा ही विशत थे उनको राध सिंगाशन दीजेगा आर ये प्लाव का वोग होगाने से निविश्व प्लमुला वस्टता यक्षप्वा है बादों के प्रमाव में आने से उन्जों संस्कार ठूट गया है पर उन्जों सत्वों है ने पर कोई संद्ध नहीं और महराज भर्मा के लिए आम अग ब्राम्हन है मुझे पात्व देखकर उसके संस्कार करने का अधिकार है बादों में एक सार्वा भावन शाष्व गुद्धी बाभा है वो अपने पिस्की के लिए रक्षा के लिए अफ्रोगा के लिए उतर वर्मे का संद्ध न कर लेगा ये आपका स्विचार नहीं है ब्रामण वस इसका बाम्हन अप्रवक्टी रूठ हुआ था तक पल्लव, दरः, काबोज आदि छप्व गने थे ये कोई नई बात नहीं है महराज वह समर्थ रिष्यों की बात थी दाविश्यों इसका बेना करता है कि रिषी पिने का प्रहा खट्व आदि नामी पाराव तो इसका मिग्राव नहीं हो सकते दाम्हन शासित राष्ट में रहने वाले प्रामण के मुख से ये बात सोबा नहीं देती उसलिए तो दाम्हन शासित को शत्यों शासित मिलवाना चाता है जिसके लिए कहा बहा है कि शत्यों को शस्त्य भाराव करना आर्ट वाने सुनाई नहीं पहने चाहिए दावरे तंदेविश्यों शत्यों गमाने थेंगे कल्पना है अध्यक्षोगी असमरं लखना आसन्य वलन विब में तुम शार अगर्व से पराभूत होगे समस्तार अगर पदाक्रांत होगा उस समय तुम मुझे समरं करेगे ये वल अभिशाव पस्टर लेकरी तो ब्राम्मन लरना चांते है मैं इससे नहीं आता अध्यक्षोगी अध्यक्षोगी तुम मेरी सीमा से पहार हो जाओ जाता हूँ कि मोचम अब आगे आले चानक्य और एक वन पत्थ से प्रस्थान करता है अस से मुर्चित हो जाता है और एक व्यागर के आकरमन से उन्दर के सेनापती सिल्यूकस द्वारा रक्षित होता है चंद्रगुप प्रितग्यता व्यक्त करता है और सिल्यूकस के आतित्थे को पुना कभी प्राप्त करने की आग्या पाकर वहाँ से प्रस्थान करता है इसके पस्चात, चानक्य, चंद्रगुप और सिंहरन दांड्यायन नामा के तपस्वी के आश्रम को जाते हैं जहां उनकी भेड सिकंदर से होती है सिल्यूकस और फिलिप्स भी वहाँ उपस्थित होते हैं तो चलिए, चलते हैं दांड्यायन के आश्रम की ओड़ हलो, हलो महाथपी, हम लोगे को प्या आग गया कि फ्यार समय तफित हो, चानड के तुमको तो कुछ दिनों तक इसी स्थान पर रुखना होगा क्योंकि सब जिद्या के आशारे बोने तर भी तुमको उसका वल नहीं मिला उत्रोट नहीं मिला, तुम्हारे नम्मे अब भी है चल बचिया यह अलबस्ता संतों जलब नहीं जोख स्वाबत अलबसेंद्य तुमको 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 तुमकों आई में जितने की आशिर्वाद होंगे सब आउबां में जनफ होंगे आपके मूझ से जय सुनेगा में आशिरू जय रूज तुम्हारे चारण करेंगे हट्या, रटबात, अबनी कान, आदी के लिए उपकरण चुटाने में मुझे कोई आनद नहीं अलक्जेंडर, राज सकता सुनों अस्था से चले तो चल सकती है, केबल विजयां से नहीं, इसलिए अपने प्रजा के हिट में लगो ये वगत के निर्वासित राजकुमार है आपका सुराणत करने के लिए अपने से निमंदर्ण करता हूँ अनुग्रेहित हूँ, हारे किसी भी निमंदर्ण को सिकार नहीं करते अपसे इनका प्रजे का हूँ इससे तंदर पहले ही मिल चुका हूँ आपका आवार में अभी भी नहीं हूदा, आपने अव्याद से मेरी रक्षा की थी, जब मैं चेद पड़ा हुआता हूँ सावधान अलग जेल, देखो, यह अपारत का भावी समराथ तिम्हारे सामने परखा हूँ सब स्तब्ध होकर चंद्ध को देखने लगते हैं, और आश्चर्य से नांड्या आपने लगते हूँ एक वहीरी भूत की सब्धे प्रमानित हो जाती है इसके बाद चंद्रगुप सिकंदर का निक्तन स्विकार कर उसके शुरिर जाता है और वहां सिकंदर उसकी नंद के विरुद सहायता करने के लिए उत्यक होता है परंतु चंद्रगुप की हैं प्रस्ताव अस्विकार कर देता है आगे युद्व की घड़ी आ चलती है राजा पर्वतेश्वर की विर्ता को भलीभाती प्रदर्शित दरता है और भारत के गौरों में इतिहास की साक्षी देता है प्रस्टत आपके समक्ष इद्वक्षेत्र में सैनिकों के साथ पर्वतेश्वर सेनापती भूल हुई हाथियों में उठम बचाड़ा खाया और राज सेना भी दर सी लग रही है सेनापती युद्व में जाई अमृत्तु तोनों में सेक होनी चाहिए बाराज सिकंदर को भी एच्छी तड़ा से पता चल गया है कि हमारे खर्गों में खितनी भाड है अस्वा माना गया है और राज कुमार के भाले का चोट सिकंदर ना सह सका प्रसंद सा का समय नहीं शी घ्रता करो मेरी रंगज प्रस्तूत हो मैं स्वायन गज सेना का संचालन करूंगा चलो रावन सावधार बचाओ आपने आपको सेरा बते देखो उनकाई लोग रोको उनसे कैदो कि आज रण भूई में परवतेश्वर परवत के समाना चल है जय पराजय की चिंता नहीं इन्हें बत्ता देना होगा कि भारतिया लड़ना चांते है बादियों से पानी की जागा वग्जर बड़ से गजसे ना चिंद भुन हो जाए शीविरक्स लोग रापने ना होगे भादियों से परवतेश्वर के लिए असंबल है धर्म युद्य में प्रान विक्षा मांगने वाले भिखारी हम नहीं जाओ उन भगारों से एक बड़ जरेने किस्ते निया कि लग्जा के लाप पर लुखने के लिए कहों कर दो कि माने का च्छा ने की है जाओ महराज इस थार सुरक्षप महें आप इस पहार के चलिये तुम कौन है लिए बड़ एक मालव मालव के मुख से पहला ऐसा कभी नहीं सुना गया मालव और घड़ डिड़ा लेखनी हो तो खरे रहो ड़ लगता है तो पाड़ी पर जाओ माराज इस पर दो आरा रहा है पाड़ी तुमाच जाओ आखनान परतेश्वर साथार्ट लेट जोसे होगा खाड़ शंग्रवेक्त आदेवद्ध किससे है नियस घाले परभवतेश्वर बेट इस परभवतेश्वर से कदाती नहीं, आज मुझे जय पराजय का वचार नहीं, मैंने एक आलोटीब विर्तागा स्वर्गिय दुश्य देखा है, रोमेर की जिस कविताँ से मेरा हिलर भरा हुआ है, उससे यहां मैंने प्रत्यक्ष देखा, हो भारती अवेर परवतोश्वर, मैं तुम्हारे साथ क्य से युद्धना नहीं गा सकता है, धनले आर यहूर, मैं तुम से युद्धना करके महत्री भी कर सकता हूँ, पंचिनन नरेश, आप क्या कर रहे हैं, समस्त मलसे नार की प्रतिक्षा में है, यो कहोने दिए, नहीं लग, वीर्ता भी एक अद्भूत कला है, उस पर मूख दो ना आश्चरी की बात नहीं, परन्तु मैंने वचन दे दिया, और आर यह कभी मित्ध्या वचन नहीं देते। अगे चानक्य, अमात्य राक्षस के समक्ष, उसकी प्रेमिका, सुवासनी के नंद द्वारा बंधित होने का प्रपंच रचता है, और अतहा उसे अपने चक्रवियू में फसा कर मागत से विवश करता है। अब आगे आपके सामने प्रस्तुत हैं सिकंदर के स्वदेश गमन का उत्यों। देखे बाड़े, आज वनी संचता की बारी पर जाएगी। चनट्य ने जो किया हुआ साइठाय गलत, अब समझ में आवेगा। आपके हुआ आपके सामने गलत, आपके सामने प्रस्तुत हुआ आपके सामने अरप्तिन से लेगा। सिनापदी चंद्रगुप्त बढ़ाई है। किस बात की राजन। जिस समय तुम भारत के सम्राग बनोगे, उस समय मैं उपस्तित ना रहाँगा। इसलिए तुम्हें पहले से बढ़ाई है। मुझे उस नगन ब्रामन दंदायन की बातों का पूर्ण विश्वास हो गया है। आप भीर है। आप भीर है। मैंने भारत में हर्किलिस, एचिलिस के आपनाओ को भी देखा है। और देखा गिनस्थनिस को भी। संदर्वत है प्लेटो और आज तुभी होंगे। मैं भारत का अभिनंदन करता हूँ। हम लग की आपका अभिनंदन करते हैं राजन। संदार यही आड़ अचारत क्या है। धन्द है आप। मैं तलवार की जोगए भारत में आया। कि गए देकर जाता हूँ। जिनसे खर्ट परिश्चा हुए। जिनसे तलवारों मिली। आज हुनी से हाथ मिलाकर मैं तुरी का हाथ मिलाकर जाना चाहता हूँ। हम द्रस्तुत है सदंद। तुम दीर हो। भारत यो सबो विक्तन दिनों की तुज़ा करते हूँ। तुमार उपाल वाक्रा मंगल में हूँ। हम यह रूप करना जान के हूँ। द्रस्त नहीं। सिकंदर है और वे सब चल जाते हैं। अब एक बार फिर हम उसी पूरी का दर्शन दिश्य देखने जा रहे हैं। जहां हमारी कहानी में चरण धरे चुपूर। चंद्रगुप फिलिप्स द्वार के लिए आमंत्रित किये जाने पर उससे लड़ने जाता है। और चानक्या कुसुनपूर को जाता है। चानक्या स्वस्त व्यू रचना कर लेता है। और नंद के समराजी वो उजड़ने पर कटिबत रहता है। इतने में मानों नंद का काल मुर्तिमान में उसके समक्ष शकटार के रूप में प्रकट होता है। वही जक्तार जो चानक्य की पिता चनक्का कभी मित्र था और नंद द्वारा अंधगूप में डाल गया था तो देखते हैं चानक्य और शक्तार वेव सामने कुशन पूर है जहां मेरे जीवन का प्रहात हुआ था मेरे सरा व्यदों में उतकप इच्छा थी कोड़ शंदर्मन में रसा थी है वत्योत नवीन पर इचय नई उत्सक्ता थी और उसके लिए सरवस्व लिका देने की सन्नदता थी परंत संसार कफो संसार ने सिखा जिया कि तिनको परखना होगा समस्दार वाने पर व्यवन चला जाता है जब तक माला गृत्री जाती है तक तक फोल कुम्हा जाते है यही तो विश्मता है मा चला काल चक्र कुट चक्र का गंकाल कफो पाव का केंद्र तो मेरा इस विश्म में कोल सुरुप नहीं है मोरा संकल्प अब मेरा आत्म नान ही मोरा मित्र है अरे यह ध्मनी संदी तोर का अंसर के हाट निका कर वे खुट जो प्रोड़ कर दो तो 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 यह जो नहीं है आँ कैसे नहीं सकती है इनी प्रकाश करनों के लिए परप रही थी ओँ तो तो क्या में जोनी तो कितने दिन कितने मैने कितने वर्श हो नहीं समयने साथ लड़के बुर्ण से परपकर मरें अंदकूर की प्रतान तासर हो परी थी द्रम्यमू संरकार का जिसने उनके विवन मुपों को नहीं प्रिखने दिया के वरूंके तम तोड़ने का शीम सरद उसंसका नजीविता सत्तूर में मिधाकर अपनी नसों सरख भीका परपकूर्ण के लिए परफ्षेश, तम गौत्वाद, उन, तुम को बगी में लिख्यों, बढ़ाई लगत, लगतनारी सहाथा को लिख्यों, तुक का नाम से ना होगा, या कल्भी ताशंगा से तुम उसका नाम लेकर देख्यों, चिल्ना उकते होगे, देखा है कभी, साथ साथ गोट के लालों को भूट से तुलब कर मरते, देखा है कभी, पती हिंसा की स्मिर्थी को उठो करे, मार मार कर जगाते हो, अप्राण्यों चावर करते, देखा है ऐसा कष्ट, उन सबों में अपना आया राखर दिया, और में पत हो कर भी पत्तर सा जीवित रहाँ, जानते हो क्यों, वे सुगमार्द, सुख की चादर में पले थे, अता हमार जाते हैं, मैं जीवित रहाँ, तभी शोद के लिए, उस नर्व राच्छस की, अगड़ियों में से खीच कर, एक बर्रत का फुहरा छोड़ता है, और इस पित् तांग हो अवे, जो दुर्वलों पर अप्या चार करते हैं, गरीवित रहाँ में दिखाते हैं, जिसने अपने पुत्रों की हर्डियों से सुरंग खो दीवल, नखों से निक्टी हटाई, उसे साथाना ने क्या उशक्ता हैं, मेरी वेजना अपनी अंतिम सस्त्तों से अच्छी थे, तो भी तुम को व्यद्वर्चा हैं, हम दोने एक ही तक के पती थे, भद्राव मत, क्या तुन हरा इस समसार में हैं, और कोई जी शुरुत नहीं, पछे थे, एक बालिकार, अपनी माता की इसमें थी, सुवासम, पर अब कहा हैं, कौन जान, क्या कहा हैं, और तुम, शक्ता हो, नहीं दूंगा अगला, अगर दुबारा अपने मुझ से आम आम लिया थे, एक अर्मिक से तक शोद ले लो निको, विचाय तोड़ी दिखना, विश्वासम, नंकुरंशाला महा, विश्वासम पहो, नहीं थे, तुम्हारे सक्षा गाम हन, तुम्हार तुम्हारी जिसकी ग्रंबर इसकी जीन दुगई हो, तुम्हारा तहदा भी जाम कर, राच्जा से निग्रासित कर जया दिया थे, इसी चनद का फित्य दारक्यतू, जिसकी शिखा पतर कर, राच्षवान अपिची गई थी, जो बंदिकों में लिक्ती की तबिक्षा कर रह इस से निग्रासित से जिखा दो, और आमात के वर रूठी, जो भी नंद द्वारा बंदी बना लिया गए थे, उनके सहें चानक्षे के जल में समलित हो जाते हैं, चंद्रवुप, फिलिप्स को ग्वंद में पराजित करके, पुनहा कुसंपूर का उंसता है, अनक्य नाग का उंसता है, जो आफिक गर प्रवकेश्वर्ण हो, प्रवकेश्वर्ण क को चुलिए हो अश्वाभिए को साथ लेकर नगर द्वार में उपस्तित रहना, जट्वाप भी पर्योवक प्यारम करें तुमको नगर द्वार कर आक्रमन करना हो, जो आओ मेरा जो, तुम्हेर के उठार करता है, आपी महाद मतलब की है? हाँ, यही है, जना है, शक्तियों से सदिश्व देने के लिए जियो से लाकती, नंको पापो कि दिन्दता ने तुम्हेरा उठार किया है, अधिन हरा अक्सर है, इन गुर्बल हद्यों में अंद खूद की भाल अप्पा खठदा रही है, और अजबत में गम्हेरा अध्सित्र खथ्या कान निश्टु रावाहं कर रहा है, हत्या कान निश्टु रहा है, हत्या तुम्हारी है नशब, एक एक प्रिड़ा की प्रतेग निश्टु का की इंती होगी, मन्सम्ता से दिकार होगा, मेरा जीवन गर्थ, नान, जन्देवत, सपल का एफिक्शन की ओटी हा, आवे उश्रकत्पव में बहुत अंतर है आगया दीजे गुर्वेव देखोड है नागरिक लोग आ रहे हैं यही अफसर है तुम लोग अभी कर जाने का और विप्रोफ खैलाने का तुम से बरवदु को घृत ले जाना इतने बड़े नागरिक का अपमान अन्याई है शोरी अमात्य राच्चा सा फिवासनी को उसलिपों के बस फमुदर की और सेनापती मंत्री सबुको अंध्रकूप में डाल देना मंत्री सेनापती और अमात्यों के बंड़ी बना अगर जो राच्चे करता है वह एकासा अधित राज़ा होगा नाद्री उसकी कैसी अधित लुकिता होगी मगद तो प्यार गोना चाहिए खर्व नहीं दध्या होने चाहिए ऐसा जगह में अध्याचार ये तो मगद का पुराना इतिहास है जरासंद का ये अथारा है एक अधिपत्त की कटुटा का ये सदेव से अभ्यस्त है अभ्यस होने पर प्याश्या है आज अर्लों की बड़ी वेतना एक उच्छव का भंग होना अपने आपों से देखा है नहीं तो जिस दिन शक्तार को दंड मिला था एक अभिचावत मागदी की सुकुटु महत्या ही थी तब कहां सो रहे थी जंते शच तो है पता की समान हम को भी दख्षा करने वारे महामंदी सक्टार एक अभवार महीं कंकाल सा जिवित समाधी सोठ ख़ला हुआ अपने साथ मेरे परा पुत्रों का रग्त का प्रतिशोग चलोगे साथ मंत्री सक्टार आप धीवित है हाँ महापद्न के पुत्र नंद उस मरहिंस प्रशू नंद कि प्रतिहिंसा का लख्ष मैरी शक्तार वोचितान याजिकरन का ढूंग चंता की सुंठ कामना करने की थ्या अब मैस्त हो गई अब नहीं आजिकरने कुछ ना होगा और मेरे बीवी तुम कौन सेनावर की मार है इसका प्रिले को पता ही नहीं अधा आज़िए हम लगास क्य आज़िए अभी बातना चाहिए चलिए आप लोगी पर हमकी मेरी रख्षा का बहर कौन लोता है मैं रेता हूं मैं उन सब प्रिली तगहाई जयज़र पर कभी ब्लावता चनब्सक हूं जो मलग की जगा हूं साथ हो चंदर देट चलो सब हाँ चलो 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 चानक ये क्या अभान निखला जी तुम्हें उत्तीरन की जिंवारी अप्याचारी अतने ही आचें में जिताए रखता है का प्यायम तुम्ने अंकुपका सक्यों लिया को देश तुम्ने क्या खा मंद की धूल फूल उसे अब्दी ती परा चा सकता है बामन शमानी थी धूल जाओ तगव की उना होने पर हम और तुम साथ ही बाइखान असोंगो एक बार शक्ती हो जाने दो फिर्प्समा का विचार करना का क्या हैं चलो पर वतुश्वर साथान यहना जहां नंद का विनाश होने के साथ एक सच्चे समराट की स्थापना हो और अन्थ होगा एक ऐसे सामराज्य का अचार वा हिंसा के उपर आधारिप था इसी के बाद से भारत का गवरग संपूर विश्व में फैल गया और भारत का स्वण यूग आया इस द्रिश्य में नंद की राजे सवा में अमात्य राक्षस बंडी देश में होता है और कुछ समय पस्चाथ नागरिकों का प्रवेश होता है ये कौन जी मंद्र आथी ये पत्र तुमी ने लिखा है ये तरुम्हास ने उसका रगार शिर्ष से कि निकल वागत इस इस्तरी के साथ मुष्याकर नियु तर्पत्म नभी राज की स्थापना कर रहा हूं नंसा फिर समझ जाएगा आश्यौरेश्य मैने तोब देखा यह कैसा प्रतंच हैं और किसी का नहीं और रहीं यृश्य न नाम अंचानक के कामाराज सतर करें हैं अपने अलुक उप्रिजने पर भी भिश्वास ना कीजिए को भाना गटना गटने वाली है मैं इस प्रदार पताड़िक नहीं क्या देखो इत्मारे मत्राहे रितग में बोल उपर दे न कहूं भी तो आप मानने ही क्यों लगे तो आज तुझे भी इसलिए अंदुगीट में दाना होगा आप सम्राट आपसे नगती पज़ा पास्मा करती है कि राक्षस और अन्वे लोगे पर राजनगार के गज़र पचा है उनका फिर से मिरा करम होना चाहिए क्या। तुम्हें आफ इसके प्रमान है सबस्के हैं छाथ बडरुची, और फेसलिए पूर्भ एह लुष्ब उम्हेया? प्रप्राइब ऑने इनके न्याय हम लोगे सामने किया जाए। जिसे हम लोगो राज दियुमों में विश्वास हो सम्राइब न्याय को गौडब देने के लिए इनके अपराद सुनने की इच्छा प्रज़ारगती है। तो क्या पोगा पीच्छा को रहा बतलना होगा हां महाराई है तुम सब के सब फुत्र ही हो यह संभाथ अपने हिज़ा से पूस कर दो और मेरे साथ मेरे पराग फुत्रों का रख्त न्यायतिकरण की आर में इतनी बड़ी निस्तंग सता तो दिहार उन सब को बंदी नरा लो तो बात है यदी सुपवस्ता से काम चल जाए तो उपद्रफ क्यूं हो जिए का लिपक्ति अभी अप्रागी विट्रवी एक ज़गा इकत्रत हो है कि फुला मोर्य तुम हमारे फिनक्स कि रहो और तुम वर्रुषी हमने तुम लोगों के समा कर दिया और हम लोगों से पू आरे अप्रागों का न्याय होगा तर्वा मन को ठेका मन भी किन इसकता पपी आए राप इमा अगम सब्सक्रत है आओ आओ आज में तोगा दिननना है नंज शुखा प्ली है पर पिछवाने की इच्छा होई इसी में यहाँ आया हो आज तुम्हाला विचार होगा मन तुम द्राह्मा मेरे तुख्ले के पले हुए परेक्च तुम्हाला की समय करिचार करना तुम दाफी हो विट्लवी हो अन्नार हो नंज तुम पर पित्री ही अभ्योग है महा तदम की हत्या शक्तार गवंदी बनाना इसके साथ विट्वे वजीच से तलपाकर मारना सेना तुम मौर्यों का हक्या का उद्योग उसकी स्त्री अभरविची को बन्दी नाना तुम्हुकलीन कुमारियों का पतिक्या नाश और नगर हर्म वारिचार बस्रोग रहाना अंतने सुवासनी शक्तार की ओपना प्रसंतान सुवासनी जिसे तुम अपने ध्यनित पास्टे विप्टी का अभर्याप्ते ये पिसाज श्रीला सुनने की आमिसेत्ना आ हो सब प्रमान यहीं उपस्ती थे खेरो कुछ उतर देना चाहते हैं नहें कर देना चाहिए नंत हम रामन है तुमारो वड़ इच्छा नाम करते हैं को जीवन डांदे सकता है नहीं नहीं में लगी आया रंत की पुंतर कल्यानी हमारे बंधन में है मुझे घमा कर करें चानद कि मैं KIलото जोनिक है मलभ जो एक उड़ी। साथ हट त्याय है अगर साथ मोल नम मेरे हाथ ड़रा इंक मरहा जा तो मैं फो शमा कर सकता हूं अगर इनके बिना भी जी सकता है हम आपे राक्षास के बंदन बढ़ लिए जाएं, आज मज़र के सारे नादम स्वकंद्रे, राक्षास के नहीं चाहिए, परिशत की आधिना होने चाहिए, राक्षास, ब्रणोची, सक्टाड, चंद्रगुप्ट और चानक्या के हम संभी परिशत घूसना करते हैं, परम तो उत्तरा पक्ते समान गनदन तो कुई अगज़ता मज़प में नहीं, मज़प तो अभी भी विपक्ती है, राफीन पाइच मज़र रहा है, इसमें यहां एक सब़ फिच्छास क्या वशकता है, और आप यह विपर उत्ता बादाव जान दोनी चाहिए, यह अगज़न अभी हमारी साथी पढ़ा, तो कौन इसके उप्लोग थे, आती रही से विचारियो, हमारा उत्वार करता, उत्तर पके अनेश संद्रों का हुचता, भेर संद्रगूत, जयाए, जयाए, अच्तू, दर्गोत, संधा संद्रों का हुचता, अब अपकोर अख्यस, सम्रापका राजर कि भीजरा जियो सम्राइच अंद गुदि जाए कि जाए अंद गुदि जाए अंद जाए दो आजाग्लोगे नवर का नविन जनन दुदि आश्य कि इस्वान लगर नगें, कि इसमान लगए को शवतम को श्वतम गटतन न किया है करंपे वक्ति वक्षवकंजिता यहीं पंदी जा सकती है जहां कर दोसे दुषवकंजिता पर गाहना करे यही राजियों मोगा मुई है रच्चंड़ुक्त भेच्छा चारुशासन का परिणाम के निश्वरम देख लिया अब मंदुगर की सम्मती से नगद अलार वबत के कल सम्मराच चंड़ुक्त की जाए इस शिक्षक दिवस हम सबको आचार्य चानक्य से शिक्षा लेनी चाहिए और उनकी नीती के रुदूल व्यवाहार करना चाहिए अब मैं आचार्य चानक्य की एक शिक्षा जू कि इस कखा का सार भी है अपनी वानी को विराम देता हूं गुणे इरुत्ता मताम याती नौचे रासन समस्थितह प्रासाद शिकरस्थो की सात्पकिन गरुडाई थे उत्तमता गुणों से आती है अपना की उचे स्थान से तव्यवा महल के शिकर पर बैठ कर गरुण नहीं वन जाता धन्यवाद